Hello friend, welcome to Aavina knitting. आज आपके लिए मैं देखिए फिर से एक बहुत ही प्यारा दो कलर का पैटर्न लेकर आई हूँ और ये बहुत ही प्यारा और सुंदर सा पैटर्न है, बनाने में बहुत ही आसान है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, ladies cardigan, gents sweater, kids sweater, stole में, शॉल में, किसी में भी आप अप्लाई करें, बहुत ही प्यारा लगता है। तो चलिए आज इसको बनाना सीखते हैं।
सब्सक्राइब करें Aavina knitting को और बराबर में बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे।
इसको बनाने के लिए देखिए तीन के मल्टीपल में हमें फंदे लेने हैं और पांच फंदे हमें एक्स्ट्रा रखने हैं, यानी कि आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसे अप्लाई करें, तीन के मल्टीपल में फंदे डालें और पांच फंदे एक्स्ट्रा रखें तो आपका पैटर्न बिल्कुल फिट आएगा। चार सिलाई का पैटर्न है, लेकिन ये देखिए सबसे ये जो बेस सिलाई ये हमने दो डाली हैं, बाकी फिर ये चार चार सिलाई में चलता रहता है। तो ये बहुत ही सुंदर और प्यारा सा पैटर्न है। चलिए इसको बनाना सीखते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने फंदे डाल लिए हैं, तीन के मल्टीपल में फंदे डाले और पांच फंदे एक्स्ट्रा रखे, तो ये हमारे टोटल सत्रह फंदे हैं। तो चलिए डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी बेस सिलाई है, इसको हम सीधा ही बुनेंगे, पूरी सिलाई हम सीधी बुनेंगे। और ये डिज़ाइन हमारा एक कलर में चलता है, यानी चार सिलाई एक कलर की, चार सिलाई एक, एक कलर की होती हैं। तो देखिए ये सिलाई हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गई। अब देखिए अब हम उल्टी सिलाई में आ गए हैं। तो हम यहाँ पर चार फंदे ये देखिए पहले उल्टे बुन लेते हैं। अब देखिए धागा पीछे करके हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, धागा आगे लाएंगे और ये लास्ट के जैसे हमने शुरू में चार फंदे सीधे बुने उल्टे बुने थे, ये चार फंदे भी हम उल्टे बुनेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो जैसे कि मैंने बताया था बेस सिलाई हम दो बन बुनेंगे, बाकी ये नमूना चार सिलाई में ही चलता है। तो यहाँ पर हम इसमें दूसरा कलर ऐड करेंगे, देखिए दूसरा कलर ऐड करेंगे यहाँ पर। अब ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स हमें क्या करना है। तो अब यहाँ पर देखिए ये पहला फंदा हम बुन लेते हैं, ये देखिए, और ये तीन फंदे हम बग़ैर बुने उतारेंगे। ये देखिए अगले वाले तीन फंदे हम बग़ैर बुने उतार देंगे। फिर से हम यहाँ पर ये तीन फंदे बुनेंगे। ये देखिए धागा हम इसमें ले लेते हैं ताकि ये हमारा साइड से लग जाए। तीन फंदे बुनने हैं हमें।
तो ये देखिए तीन फंदे हमने बुन लिए हैं। अब फिर से हम तीन फंदों को बग़ैर बुना उतार देते हैं। तीन फंदे बुनेंगे, तीन फंदों को फिर से बग़ैर बुना उतारेंगे और लास्ट का ये एक फंदा है इसे बुन लेते हैं। तो ये पूरी सिलाई देखिए हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। आप यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, हमें क्या करना है। हम दो फंदे बुनेंगे उल्टे। देखिए जब हमने बग़ैर बुने उतारे थे इसमें से एक फंदा बुन लेते हैं। बीच वाला फंदा हम बग़ैर बुना ही उतारेंगे। फिर से हम एक फंदा इसमें से ले लेते हैं और तीन फंदे और बुनेंगे और एक फंदा इधर वाले में से। तो ये टोटल हमने पांच फंदे बुन लिए। एक बग़ैर बुना उतारेंगे, फिर से पांच फंदे बुनेंगे। तो ये देखिए टोटल हमने पांच फंदे बुने और एक फंदा बग़ैर बुना उतारा। फिर से पांच फंदे बुनेंगे हम इसी तरीक़े से, एक फंदा बग़ैर बुना उतारेंगे। ये लास्ट के दो फंदे बुन लेंगे। तो ये हमारी सिलाई यहीं पर कंप्लीट हो गई। अब देखिए इसी कलर से हम पूरी सिलाई सीधी बुनेंगे। अब हम कोई भी फंदा बग़ैर बुना नहीं उतारेंगे, बल्कि जो ये हमारा एक फंदा बचा था बग़ैर बुना इसे भी हम बुन लेंगे। तो ये पूरी सिलाई हमारी सीधी बुनी जाएगी। ये देखिए, देखिए सिलाई हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। अब देखिए फ्रेंड्स, पहले हमने यहाँ पर यहाँ पर चार फंदे सीधे बुने थे। देखिए वो सॉरी चार फंदे उल्टे बुने थे। अब हम चार फंदे यहाँ पर सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे हमने सीधे बुने। अब हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये देखिए तीन फंदे हम यहाँ सीधे बुनेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और ये चार फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये देखिए इस तरीक़े से सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाते हैं सीधी सिलाई में। अब देखिए इस सिलाई में हम कलर को चेंज करेंगे तो ये वाला कलर लेकर आएंगे। अब ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स हमें क्या करना है। देखिए अब देखिए फ्रेंड्स हम इन फंदों को देखिए चार फंदों को बुन लेते हैं। देखिए अब हम इन वाले फंदों को पहले हमने इधर उतारे थे फंदे, अब हम इधर उतारेंगे। हर कलर पे हमें जगह बदलनी है। तो ये तीन फंदे हम देखिए ये उतार लेते हैं और ये तीन फंदे हम बुनेंगे, तीन फंदे उतार लेंगे। लास्ट के चार फंदे हैं इन्हें हम बुन लेंगे।
अब देखिए आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। उल्टी सिलाई वही हमारी, देखिए जैसे हमने पहले बुनी थी। यहाँ पर हम पांच फंदे बुनेंगे, चार हमारे ये वाले फंदे हैं और एक फंदा हम इसमें से लेकर बुनेंगे, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। अब पांच फंदे बुनेंगे हम, एक फंदा बगैर बुना उतारेंगे। ये देखिए लास्ट के पांच फंदे हैं, इन्हें भी हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये सिलाई भी हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं सीधी सिलाई में। तो यहाँ पर देखिए ये सिलाई उसी तरीके से पूरी हम सीधी बुनेंगे एक ही कलर से। ये वाला फंदा भी बुन लेते हैं जो हमने बगैर बुना उतारा था। देखिए पूरी सिलाई हमारी सीधी बुनी जाएगी। तो ये सिलाई भी हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई। आ जाते हैं उल्टी सिलाई में। अब देखिए फिर से वही हमारे चार फंदे यहाँ पर सीधे हो जाएंगे और यहाँ पर तीन फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, सॉरी तीन फंदे यहाँ पर ये देखिए उल्टे, तीन फंदे सीधे, ये लास्ट के चार फंदे उल्टे बुने जाएंगे। तो ये देखिए ये सिलाई भी हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई। तो ये देखिए पैटर्न भी हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। ये देखिए ये इसी तरीके से फिर यहाँ से बनना शुरू हो जाता है, जैसे हमने फर्स्ट सिलाई में इसी तरह से रिपीट होता रहता है। और आप इसे पूरे स्वेटर में भी अप्लाई कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा भी डाल सकते हैं। आप इसे मल्टी कलर में बना सकते हैं, जो आपके पास ऊन बच जाती है, बचे कुछ ऊन में भी बना सकते हैं आप। तो आपको इस किसी भी तरह से बनाइए, बहुत ही प्यारा सा और सिंपल सा पैटर्न है। तो कैसा लगा आपको मेरा ये डिज़ाइन? अगर पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आऊँगी फिर से एक नया पैटर्न लेकर आपकी खिदमत में। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.